नमस्कार दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत प्रणाम। चलिए एक बार फिर से मैं आप सभी के साथ लाइव हूं गुजरात के सबसे top educational centre Ramani institute के साथ और उसके यूट्यूब रमानी कॉन्सेप्ट के साथ। दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज फिर से आप सभी के साथ में एक ऐसे बिंदु पर चर्चा करने के लिए आ रहा हूं दोस्तों जो यूपीएससी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप देखेंगे कि यूपीएससी प्रीलिम्स बहुत बड़ा संकट बन जाता है उन अभ्यर्थियों के लिए जो लगातार मेहनत करते हुए अपनी तैयारी को अंतिम निष्कर्ष तक ले जाना चाहते हैं। प्रीलिम्स एक ऐसा पैटर्न है जिसे बहुत गेस नहीं किया जा सकता। उसके लिए एक ही तरीका है कि आप लगातार अभ्यास करते रहें। करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान और रसरी आवत जात ते सिल पर पड़त निशान। अगर आप सभी अभ्यास करते हैं, लगातार अभ्यास करते हैं दोस्तों, तो एक दिन ऐसा आएगा, एक तैयारी का लेवल ऐसा आ जाएगा कि आप अपने प्रीलिम्स को पूरी तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों आप देखें प्रीलिम्स का जो सिलेबस है, मैं आप सभी के साथ आपका दोस्त मयंक द्विवेदी लाइव। दोस्तों आप सभी यहाँ पे मेरे साथ प्रीलिम्स के टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे। मैं आपसे बार-बार डिस्कशन करता हूं दोस्तों कि प्रीलिम्स जो है, पीटी जो है, वो बहुत ही साइंटिफिक अप्रोच से सॉल्व किया जाता है। अगर आप देखें उसे रटा रटे रटाए पैटर्न पर सॉल्व करना बहुत मुश्किल होता है। उसका कोई एक वास्तविक फ्रेम नहीं है कि आप अगर ऐसे पढ़ लेते हैं तो प्रश्न को सॉल्व कर लेंगे। कोई एक शब्द का मिस्टेक अगर आप लेके चल, अगर आप आपके पढ़ने में हो जाता है तो समझिए कि आपसे वो प्रश्न गलत हो जाएगा। सावधानी पूर्वक नहीं पढ़ा, अगर आपने बहुत अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड नहीं किया प्रश्न को तो भी प्रश्न गलत हो जाएगा। तो बहुत विद्वता की आवश्यकता नहीं है, लेकिन लगातार अभ्यास की आवश्यकता जरूर है दोस्तों। तो आप सभी प्रीलिम्स की तैयारी करते समय ध्यान रखिए, अगला जो छह महीना है, अभी जो सिक्स मंथ है आप सभी के लिए, सिक्स मंथ है दोस्तों, उसमें प्रीलिम्स कैसे निकालें इस चीज को आप सभी को देखना पड़ेगा दोस्तों। ये अप्रोच आप सभी को पकड़ना पड़ेगा। उसके लिए सारे सब्जेक्ट देखिए, मैं तो बेसिक आपसे बोलता हूँ, एनसीईआरटी अगर आपने पढ़ा है तो आप दोस्तों अपने प्रश्न पत्र का चालीस प्रतिशत भाग जो है वो बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं, कहीं कोई मुश्किल नहीं आती है।
चालीस प्रतिशत भाग आपका कंप्लीट माना जाता है, ठीक है। प्लस जो एडवांस बुक है आपके पास, एडवांस जो भी बुक्स हैं जिन्हें आप पढ़ते हैं उनसे आप कवर कर सकते हैं और चालीस परसेंट, ठीक है। जिसे देखिए उसके बाद जो आपका करंट पोर्शन है, ठीक है, मैंने आप सभी को बताया भी था, कल भी एक वीडियो पे मैंने चर्चा की थी कि जो आगे का एडवांस ट्वेंटी परसेंट है दोस्तों वो करंट के लेवल पे चर्चा होती है। और मैं, मेरा ऐसा मानना है कि जो अभ्यर्थी बहुत ही सीरियसली यूपीएससी की तैयारी कर रहा है वो कुछ करंट तो पढ़ ही लेता है, जिस जो आप मतलब अगर मैं कहूँ कि चलिए बीस प्रतिशत में से आप बीस परसेंट जो हंड्रेड परसेंट इसका देना चाहते हैं वो गलत अप्रोच है। आप मान के चलिए कि इसका भी आप सत्तर प्रतिशत आप दीजिए, सत्तर प्रतिशत क्वेश्चन अगर आपका सही होता है तो प्रीलिम्स में कोई बाधा नहीं आएगी। क्योंकि देखिए करंट अफेयर्स का जो एरिया है, करंट, करंट अफेयर्स का जो पूरा पैटर्न है बहुत लंबा है, बहुत लंबा है, और उसे पूरा करने के लिए मैं कहूँ तो कोई किताब या कोई सोर्स कंप्लीट नहीं है, क्योंकि कोई एक घोषणा हो सकती है, ठीक है, कोई एक घोषणा हो सकती है जिसमें जिसको आप, आपने सुना तो है लेकिन अच्छी तरीके से आपने उसे रीड नहीं किया, ठीक है। तो मान सकता हूं कि थोड़ी बहुत गलतियां हो सकती हैं, लेकिन दोस्तों ये जो स्टैटिकल पोर्शन है, ये पोर्शन है मतलब जो सब्जेक्ट है आपके, इनसे आप पचास प्रतिशत प्रश्न सही कर सकते हैं ओवरऑल। और दोस्तों देखिए अगर प्रीलिम्स में आपके पचास परसेंट क्वेश्चन सही होते हैं तो आप आसानी से अपने प्रीलिम्स को क्वालिफाई कर सकते हैं। बहुत बड़ी समस्या ये है कि आप कौन सी किताबें पढ़ें, कहाँ से सोर्सेज इकट्ठा करें। दोस्तों मैं कहता हूँ कि किताब आप एनसीईआरटी मैंने कहा पढ़ लीजिए, और एडवांस बुक बहुत प्रचलित हैं, उसमें कोई बहुत बड़े विशेषज्ञ के से के सुझाव की आवश्यकता नहीं है। लक्ष्मीकांत पढ़ना है पॉलिटी के लिए तो पढ़ लीजिए, जीसी लॉन्ग अगर आपको पढ़ना है ज्योग्राफी के लिए तो पढ़ लीजिए, सिक्स टू ट्वेल्व एनसीईआरटी पढ़नी है तो पढ़ लीजिए, सविंदर सिंह की किताब आपको ज्योग्राफी के लिए पढ़नी है तो कोई बहुत बड़े इसमें विशेषज्ञ के सलाह की आवश्यकता नहीं है। ये प्रचलित किताबें हैं, जो प्रचलित किताबें हैं आप उन्हें अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए, एक बार, दो बार, तीन बार। बस आपको क्या करना है कि कोई किताब जो है वो एक बार पढ़े हुए किताब को आप अपना ज्ञान न माने, अपना ज्ञान न माने दोस्तों। जब तक इसका मल्टीप्लाई इंटू टेन नहीं कर देते हैं तब तक ये जान लीजिए कि आप उसका स्पष्टतः जवाब नहीं दे पाएंगे, क्योंकि बार बार रिवीजन करना, एक बार अध्ययन करना, किसी एक किताब से अध्ययन करना आपके लिए ज्ञान का सोर्स नहीं होता, वो पहचान की बात होती है कि आप अपने विषय को थोड़ा सा पहचान गए हैं। उसको बेहतर करने का सबसे लॉजिकल तरीका यही है कि आप उसे एक से अधिक बार पढ़ें, ठीक है। और मैं तो कहता हूं कि मिनिमम का औसत लेके चलिए कि मिनिमम हमें टेन टाइम्स उसे पढ़ना ही है।
तब जाकर के आप उस विषय में अपने प्रश्न का उत्तर जो है वो बहुत ही विधिवत दे पाते हैं। दोस्तों, बहुत सारे एडटेक कोचिंग संस्थान अभी ऑनलाइन ऑफलाइन आप सभी को मिल रहे हैं, लेकिन वो सभी दावा करते हैं कि हम आपको कम समय में, कम दाम में, कम चीज़ों में बहुत बेहतर बना देंगे। मैं मानता हूं कि सब अपने अपने प्रयास कर रहे हैं, बढ़िया प्रयास कर रहे हैं, लेकिन आपका क्या कर्तव्य है, आप कैसे इन चीज़ों में अपने आप को बचाएं और व्यवस्थित तरीके से उन चीज़ों को एक्सेप्ट करें जो जिससे आपका आपका एग्ज़ाम बहुत ही सरल हो जाए। तो उसका सबसे है ना, उसका सबसे आसान तरीका यही है कि आप अभ्यास करें। अभ्यास दोस्तों, बार-बार एक ही शब्द में कहूँगा कि अभ्यास करिए आप। जब तक आप प्रश्न पत्र का अभ्यास नहीं करते, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का अभ्यास नहीं करते, आपको नहीं पता है कि हिस्ट्री से कैसे प्रश्न आते हैं, ठीक है ना, आपको नहीं पता है कि आपको हिस्ट्री से कैसे प्रश्न आते हैं, तो कैसे कर पाएंगे आप? आप पढ़ते जाएंगे, आप स्टडी कर लीजिए, मान लीजिए बहुत साइंटिफिक स्टडी आपने कर लिया है, बहुत बढ़िया पढ़ाई कर ली, बहुत बार आपने पढ़ाई कर ली, लेकिन क्वेश्चन मेथड आपको नहीं पता है, है ना, क्वेश्चन मेथड आपको नहीं पता है, तो कैसे प्रश्न सॉल्व कर पाएंगे? बहुत मुश्किल होगा आपके लिए। और उसका सबसे आसान तरीका यही है कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखिए, ठीक है, कुछ मॉडल क्वेश्चन देखिए। अब मार्केट में बहुत सारे संस्थाएं अपने अपने मॉडल टेस्ट पेपर उतारती हैं, ठीक है, ऑनलाइन है, ऑफलाइन है, आप डिजिटल तरीके से भी देख सकते हैं या आप, आप हार्ड कॉपी भी उसकी ले, ले सकते हैं। तो दोस्तों, आप उन्हें देख करके आप एहसास करिए कि कैसे जो मैंने पढ़ाई की है क्या उससे वह प्रश्न आ रहा है या नहीं आ रहा है। जैसे आज भी हम चर्चा करेंगे कुछ प्रश्नों पर, ठीक है, और आपको बताने का प्रयास करेंगे कि देखिए छोटी-छोटी मिस्टेक्स को कैसे शॉर्ट आउट किया जाता है। क्योंकि जब हम देखते हैं कि हमें, हम बहुत डेप्थ में जाने की कोशिश करते हैं, बहुत डेप्थ में कि हमारी पढ़ाई, हम IAS की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत डेप्थ में पढ़ना पड़ेगा, बहुत मोटी-मोटी किताबें, बड़ी-बड़ी किताबें, बड़े लेखकों की किताबें पढ़नी पड़ेंगी। ये भ्रम जो आपके दिमाग में आ जाता है, ये कहीं ना कहीं आपको राइट डायरेक्शन से बाहर कर देता है। दोस्तों, बहुत ही सामान्य किताबें आप एक से अधिक बार पढ़ने का प्रयास करें। मैं बार-बार आपसे अपील करता हूं इस बात के लिए कि इस बात पे आप ज़रूर फोकस करें, क्योंकि जो अनुभव हमने अपने अध्ययन के समय लिया था, जो कमियां हमें स्वयं दिखीं, ठीक है ना, जो कमियों का सुधार करके हम आज छात्रों के सामने खड़े होकर के उन्हें सफल होने का रास मार्ग प्रदर्शन करते हैं, मार्गदर्शन करते हैं दोस्तों, उनमें सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि पढ़िए चाहे जिस किताब से, लेकिन जिस किताब को पढ़िए उसे सिर्फ एक बार नहीं, एक से अधिक बार, दसियों बार पढ़िए दोस्तों। ये सबसे बेटर ऑप्शन आपके पास होता है। आप स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं, पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, बहुत प्रश्न गलत नहीं होंगे आपसे। एक आध प्रश्न छूट जाए तो कोई बड़ी बात नहीं मानते हैं, अगर एक आध प्रश्न छूट जाए तो आप मान के चलिएगा ये मेरी गलती नहीं है, इतना तो छूटना ही था। लेकिन अगर आप दस बार स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं तो मॉडर्न इंडिया का कोई प्रश्न गलत नहीं होगा। ये मैं आपको सौ प्रतिशत।
समझाने का प्रयास कर रहा हूं दोस्तों, आप इसे जरूर समझें कि किताबों की संख्या अपने घर में लाइब्रेरी नहीं बल्कि लाइब्रेरी में जाकर के अपने नोट्स बनाने की क्षमता पे आप बिलीव करें, ठीक है ना। कम समय में अगर आपको सफलता लेनी है तो अपने द्वारा लिखी गई एक पतली सी नोट्स पे आप ज़्यादा विचार करें दोस्तों। बहुत बड़े विद्वान ने कहा है कि संसार में तीन लोगों का मुकाबला कोई नहीं कर सकता है दोस्तों। तो अगर तीन लोग हैं आपके पास, तीन वस्तुएं आपके पास हैं, तो आप बहुत ही मजबूत व्यक्ति हैं। लेकिन अगर तीनों व्यक्ति का प्रयोग आपने गलत तरीके से किया तो आप जीवन में सबसे कमजोर व्यक्ति हो जाते हैं। वो कौन-कौन से हैं दोस्तों? तो पहला है मित्र। यदि मित्र आपको अच्छा मिल जाता है तो आप हमेशा सकारात्मक बने रहते हैं, आप पे कभी भी नकारात्मकता हावी नहीं होती है, आप बहुत ही स्वस्थ और मस्त रहते हैं, और जो बहुत आवश्यक है जीवन के लिए। दूसरी जो सबसे बड़ी बात है दोस्तों वो है विचार की। अगर आपके विचार स्वस्थ हैं तो आप उतने ही ऊर्जावान होंगे। अगर आपके विचार नकारात्मक हो जाते हैं तो वैसे ही आप देखेंगे कि आपका प्रभाव धीरे-धीरे समाप्त होने लगता है और आप में नकारात्मकता आने लगती है और आपका जो ऊर्जा का स्तर है वो समाप्त होने लगता है। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो है पुस्तक, किताब, बुक। दोस्तों ये हमेशा आपके ग्रोथ के बारे में ही सोचती है, लेकिन अगर आपने गलत किताबों का अध्ययन कर लिया, गलत तरीके से अध्ययन कर लिया, अध्ययन गई, अध्ययन की गई किताब को आपके जहन में आपने नहीं पहुंचाया, मन में आप, मस्तिष्क में आपने नहीं पहुंचाया, तो उस किताब का भी कोई उपयोग नहीं रहता है, तो आपका परिणाम जो है आपके असफलता के साथ आता है। तो इन लोग, इनका प्रयोग, इन तीन वस्तुओं का प्रयोग आपको बहुत ही विधिवत तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से करना आना चाहिए दोस्तों। तो इसी तरीके से देखिए यूपीएससी जो है वो बहुत ही साइंटिफिक तरीके से की गई प्रिपरेशन से परिणाम निकलता है दोस्तों। अचानक आप बहुत लेबोरियस हैं, जैसे मेरा एक बहुत अच्छा, मैं मानता हूं कि एक फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं अक्सर कहता हूं कि कार्य की परिभाषा समझ करके हम अपने जीवन में अपने कर्म को व्यवस्थित कर सकते हैं। कार्य की परिभाषा जैसे दोस्तों अगर मैं कहूं तो मैं कहता हूं कि W बराबर, या न्यूटन के नियम के अनुसार, ठीक है, कहा जाता है कि W बराबर F S into cos theta, ठीक है, W बराबर F S into cos theta, F S into cos theta दोस्तों। अब ये है कार्य की परिभाषा। कार्य की परिभाषा मतलब बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन, ठीक है। न्यूटन का मानना है और वास्तविकता में भी है कि अगर कोई व्यक्ति अपने सर पे हजार किलो का भी बोझ रख ले तो इसकी वैल्यू हम जीरो करेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस थीटा की वैल्यू पे ज्यादा डिपेंड है कार्य, है ना। मेरे कहने का सेंस ये है दोस्तों इस फार्मूले के अनुसार कि आप काम करते हैं ये तो बेटर है, ये तो बढ़िया बात है, आप काम करते हैं, लेकिन काम करने की दिशा हार्ड वर्क से ज्यादा जरूरी है। आप नियमित अपने डायरेक्शन को देखते रहिए कि आप जो मेहनत कर रहे हैं वो राइट डायरेक्शन में है कि नहीं है।
क्योंकि मेहनत अकेले मात्र से आप सफल नहीं हो सकते। आप हार्ड वर्कर हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि आपके पास रिजल्ट आएगा। आप देखिए बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं बहुत कम मेहनत करते हैं लेकिन सफल हो जाते हैं। अब उनमें और एक हार्ड वर्कर में देखिए कितना अंतर होता है। एक व्यक्ति जो होता है बॉस की चेयर पर बैठ करके ज़्यादा कमाता है, एक लेबर उससे ज़्यादा मेहनत करता है कम कमाता है। डायरेक्शन ऑफ द वर्क, ठीक है ना, आप कार्य का की दिशा जरूर देखें। यही बात कहते हैं कि न्यूटन की अगर हम देखिए, अगर इसका वैल्यू हम 90 डिग्री रख दें तो मैथमेटिकल फॉर्म में देखा जाए कॉस 90 की वैल्यू होती है जीरो। तो अगर आप अपने सर पे बहुत दबाव लेंगे, प्रेशर लेंगे, तो यहाँ आपकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, ठीक है। तो कहीं ऐसा ना करें कि पढ़ते समय आप दबाव में ज्यादा हैं, ठीक है, और आपकी दिशा गलत है। अगर आपकी दिशा गलत है, आपका डायरेक्शन सही नहीं है, आपके द्वारा तैयार किया गया, आपके द्वारा पढ़ा जाने वाला स्टडी मटेरियल अच्छा नहीं है, तो आप पे पड़ने वाला प्रभाव जो होगा वो कहीं ना कहीं आपको शून्य कर देगा, जीरो कर देगा। तो आप इसको बहुत गौर से देखते रहिए। जब तक आप इस पे काम नहीं करेंगे तब तक आपका रिजल्ट जो है वो बहुत ही बेटर नहीं हो पाएगा। तो मेरा आपसे सभी से अनुरोध है कि आप जब भी पढ़ें तो मस्तिष्क को खोल करके पढ़ें, ठीक है। सिर्फ पढ़ने की आदत की वजह से ना पढ़ें, दबाव में आकर के ना पढ़ें कि आप घर में बैठ रहे हैं, पढ़ रहे हैं तो आपके लिए पढ़ने की जिम्मेदारी आपको दे दी गई है, या आपको सफल होना है, या आप पे नौकरी का दबाव है, ये सब चीज़ों को लेकर के कहीं पढ़ने मत बैठिए। आप पढ़ने बैठ रहे हैं तो लक्ष्य को रखिए दिमाग में, आप पाना क्या चाहता है, और आपका लक्ष्य बड़ा है, आपका विचार भी बड़ा होना चाहिए, आपकी, आपकी मेहनत करने की जो रेगुलरिटीज है उसमें भी बहुत ज़्यादा प्रभावित करने वाला होना चाहिए। तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलते हैं आज प्रश्न की श्रृंखला की ओर हम लोग। देखिए पहला प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पे है। स्क्रीन पे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और दिखाइए कि नील कपड़ा रंगने में इस्तेमाल किया जाता है, सोरा बारूद बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, दीवानी का अर्थ होता है दोस्तों सैन्य विभाग। बताइए क्या अर्थ है आप सभी का, पढ़िए आप सभी, रीड करिए। चलिए रीड करिए दोस्तों, बताइए क्या उत्तर होगा, क्योंकि सामान्य प्रश्न है, इसमें मेल करना मैंने आपसे पूछा है दोस्तों। सुमेलित कीजिए, इसमें से बताइए कि कौन सा सुमेलित है, कौन सा सुमेलित है? दोस्तों देखिए, यही मैंने आपसे कहा था कौन सा सुमेलित है और कौन सा नहीं है। ये शब्द जो होते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। आपके दिमाग में जो प्रश्न चलता रहता है ना, आपके दिमाग में व्यक्तिगत जो प्रश्न चलता रहता है उसी प्रश्न को आप अपना महत्वपूर्ण मान लेते हैं, महत्व मान लेते हैं, तो वो आपका गलत हो जाता है, ठीक है ना। तो आप बताइए कि इनमें से कौन सा प्रश्न सही है। दोस्तों आप सभी इसका जवाब दीजिए। देखिए, नील कपड़ा रंगने में इस्तेमाल किया जाता है इंडिगो, आप अच्छी तरीके से जानते हैं नील कपड़ा रंगने में ही इस्तेमाल किया जाता है। फिर मैंने कहा एलिमिनेट करिए, आप एलिमिनेट करिए। जैसे आपने कहा कि एक सही होगा तो आपने देखा बी में एक नहीं है और डी में एक नहीं है। मैं बार-बार आपको हैबिचुअल कर रहा हूं कि आप एलिमिनेट करने पे जाइए, ठीक है। बहुत अपने आप पे दबाव मत डालिए, आप एलिमिनेट करने पे जाइए, ठीक है। अब आप देखिए दोस्तों कि जब आप एलिमिनेट करते हैं तो आपको क्या पता चलता है कि जो दूसरा है सोरा, सोरा आप अच्छी तरीके से जानते हैं, सोरा जो होता है एक केमिकल है जिसके द्वारा क्या बनाया जाता है, बारूद बनाया जाता है, बारूद बनाया जाता है, ठीक है। अब आप बताइए क्या आंसर होगा, कमेंट बॉक्स में अपने उत्तर दीजिए दोस्तों। क्लियर है आपको, समझ में आ रहा है ना कि अब आपको दीवानी जो है वो सैन्य विभाग है कि नहीं है। सपोज that आपको नहीं याद आ रहा है ये है कि नहीं है, लेकिन फिर भी आपका उत्तर सही हो जाएगा, क्योंकि अब आप देखिए जब दूसरा भी सही है इसका मतलब ये ऑप्शन भी कट गया, एक ऑप्शन बचता है ऑप्शन सी, ऑप्शन सी। तो आप एलिमिनेट करके दोस्तों बहुत आसानी से इस प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आप अच्छी तरीके से जानते हैं दीवानी जो है वह राजस्व विभाग है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट राजस्व विभाग है, यह सैन्य विभाग नहीं है, ठीक है, सैन्य विभाग नहीं है। तो आप, मैंने आपसे कहा एलिमिनेट करके चलते हैं हम लोग। आप देखिए नीले का, नील का इस्तेमाल कपड़ा रंगने में होता है, सोरा बारूद बनाने में होता है, दीवानी राजस्व वसूल करने वाला एक विभाग है। तो आसानी से इस प्रश्न को सही कर सकते हैं। आप सभी कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। अगर आ रहा है तो आप सभी लाइक करिए, शेयर और सब्सक्राइब करिए दोस्तों, क्योंकि ऐसे ही अब इस चैनल पे आप सभी को बहुत कुछ मिलने वाला है जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। और दोस्तों ये सब होगा, ये PYQ जो चल रहा है ये होगा आपके लिए बिल्कुल निःशुल्क दोस्तों। तो आप देखिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। देखिए भू राजस्व के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लैंड रेवेन्यू सिस्टम पर की बात की जा रही है, लैंड रेवेन्यू सिस्टम की बात की जा रही है दोस्तों, आपको ये चीजें ध्यान रखना है और इससे रिलेटेड हम लोग बात करेंगे। देखिए इसमें क्या है, भू राजस्व ईस्ट इंडिया कंपनी की आय का सबसे बड़ा स्रोत था। भू राजस्व ईस्ट इंडिया कंपनी की आय का सबसे, इनकम का सबसे बड़ा रिसोर्स था, जिसका एक बड़ा हिस्सा ब्रिटिश सरकार को भेंट किया जाता था, जिसका एक बड़ा हिस्सा ब्रिटिश सरकार। इसमें कहना है, देखिए कंपनी है जो भारत में कार्य कर रही थी, जो ब्रिटिश शासन के अंतर्गत आती थी, और वह अपने रेवेन्यू का बड़ा हिस्सा जो है वो किसको देती थी, बड़ा हिस्सा यह सरकार को चला जाता था, क्योंकि सरकार से एक लाइसेंसिंग माध्यम से, सरकार के द्वारा एक लाइसेंस प्रोवाइड किया गया था इस कंपनी को, और कंपनी आकर के यहाँ व्यापार कर रही थी, ठीक है ना। वह मुक्त नहीं थी, लेकिन वह व्यापार करने के नियमों को बनाने में मुक्त थी, ठीक है। लेकिन उससे कमाए गए धन का एक बहुत बड़ा हिस्सा कंपनी को, ब्रिटिश सरकार को देना पड़ता था। तो पहला हम सही मान लेते हैं, ठीक है। देखिए जब पहला सही मान लेते हैं तो फिर ऑप्शन में चले आइए, है ना। ऑप्शन में चले आएंगे तो क्या होगा, देखिए ए कट गया क्योंकि यहाँ पे एक नहीं है, सी भी कट गया, तो कम से कम अब जो प्रोबेबिलिटी होगी, जिसे आप देखिए आप तुक्का मारते हैं, तुक्का मारते हैं और 100% है, तुक्का मारने की गारंटी 100% है। अब हम मान के चलिए आपको प्रश्न नहीं आता है तो चार ऑप्शन है, ए बी सी और डी, ठीक है। अब इनमें आपका अगर आपको प्रश्न नहीं आता है तो सही होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 25%। हो सकता है ए सही हो, हो सकता है बी सही हो, सकता है सी सही हो, हो सकता है डी सही हो। आपने लगा दिया लेकिन आपको नहीं आता, तो हम मानते हैं 25% अगर सही हो गया तो हो गया, वरना गलत तो है ही, ठीक है। लेकिन अगर मैं कहता हूं कि अगर एलिमिनेशन आप कर लेते हैं, एलिमिनेट कर देते हैं, तो देखिए यही प्रोबेबिलिटी बढ़ करके 50% हो जाती है। या तो कंफर्म देखिए, या तो बी सही होगा या तो डी सही होगा, ठीक है, या तो बी सही होगा या तो डी सही होगा। तो चलिए हमने माना कि एक और दो और एक और दो इसमें कॉमन है, तो ये तो डन हो गया कि दो तो सही ही होगा, ठीक है ना, दो तो सही होगा, क्योंकि देखिए एक और दो इसमें भी है और एक और दो इसमें भी है, तो दो को तो अपने पढ़ेंगे ही नहीं, दो को तो अपने पढ़ेंगे ही नहीं, दो को तो अपने ऑलरेडी सही मान लेते हैं, क्योंकि ऑप्शन में ऐसा कुछ है ही नहीं अब देने के लिए, है कि नहीं? क्यों विवेक, सही है ना? ठीक, तो अब आप देखिए अब अगला क्या हो जाएगा, अब तीसरे ऑप्शन को पढ़ लेते हैं एक बार हम लोग, है ना, तीसरे ऑप्शन को देखते हैं फिर क्लियर हो जाएगा। देखिए तीसरा ऑप्शन जो है वो है वारेन हेस्टिंग के समय में कंपनी ने बंगाल और बिहार में राजस्व वसूली के अधिकार की नीलामी की थी। आपको याद हो तो कंपनी ने, वारेन हेस्टिंग ने 1773 के एक्ट के थ्रू जो है, क्योंकि आप जानते हैं 1765 ईस्वी में इलाहाबाद की संधि हुई और बंगाल और बिहार जो है वह नवाब से, बादशाह से ले लिया गया इलाहाबाद की संधि में, ठीक है। इलाहाबाद की संधि में इसे ले लिया गया। अब इस संधि के आधार पे इसकी नीलामी कर दी गई। जो ज्यादा बोली लगाएगा, जो ज्यादा रेवेन्यू देने की बात करेगा, हम उसे वो एरिया दे देंगे, ठीक है। अब थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल तो है, लेकिन अगर 1773 का एक्ट आपको पता है और 1750, अ, 1765 का आपका इलाहाबाद की संधि पता है तो प्रश्न आसान हो जाता है। तो आंसर क्या होना चाहिए? आंसर एग्जैक्टली है ना, हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पढ़ने का जो मैं, अब देखिए दूसरा क्या है, कंपनी राजस्व का एक बड़ा भाग भारत से व्यापारिक वस्तुएँ खरीदने में खर्च करती थी। अब आप देखिए बहुत बड़ी बात है, 1773 या जब प्लासी का युद्ध हुआ, इलाहाबाद की संधि हुई, ठीक है, इन सब के दौरान भारत से वस्तुएँ खरीदी, खरीदा करते थे कौन? ब्रिटेन, ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश कंपनी जो थी वो भारत से वस्तुएँ खरीदा करती थी। तो जो ड्रेन ऑफ वेल्थ की थियरी है, चलिए देखिए आंसर डी हो जाता है। ड्रेन ऑफ वेल्थ की थियरी है वो, जैसे ये ब्रिटिश सरकार है, ब्रिटिश से पैसा जो है ना वो इंडिया में आता था, लेकिन जैसे ही इन्होंने भारत के क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया और यहाँ शासक जैसा व्यवहार करने लगे, तो अब भारत को कुछ देना नहीं पड़ता था, तो भारत का संपूर्ण पैसा कहाँ चला जाने लगा? ब्रिटेन की ओर। इसी को ड्रेन ऑफ वेल्थ की थियरी कहा गया है, ड्रेन ऑफ वेल्थ थियरी कहा गया है। ये 1861 ईस्वी में दादा भाई नौरोजी ने, है ना, दिया था अपने इंग्लैंड डेप्स टू इंडिया के एक संपादकीय लेख में इस बात की चर्चा इन्होंने की थी। आप व्याख्या पढ़ लीजिए, व्याख्या पढ़ लीजिए आप सभी। आप सभी अपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताते रहिए क्या आप सभी को प्रश्न समझ में आ रहा है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए, आर-, अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों के संदर्भ में विचार कीजिए। बताइए। देखिए, देखिए ये नीतियाँ ग्रामीण अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाने के लिए अपनाई गई थी। दोस्तों एक चीज ध्यान रखिए कि अंग्रेजों की आर्थिक नीतियाँ भारत को आत्मनिर्भर बनाने की, भारतीय अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाने की सलाह देंगी?
ठीक है, पढ़ते समय अगर आपने बस इतना सोच लिया कि हम पढ़ जो प्रश्न जो पढ़ रहे हैं ना उसका क्या अर्थ निकल रहा है, बस आपका काम हो गया दोस्तों। मैं पूरा मॉडर्न इंडिया पूरी, मैं इसलिए बोल रहा हूँ प्रीलिम्स निकालना एक साइंटिफिक अप्रोच है। गारंटी के साथ मैं आपसे वादा कर सकता हूं दोस्तों कि जिस स्टूडेंट ने टॉप किया है उसके भी 70 प्रश्न सही नहीं थे प्रीलिम्स में, उसने भी 50 से 55 प्रश्नों के बीच में अपने आप को सही माना। फिर आप इतना मेहनत क्यों करते हैं, अनावश्यक दबाव क्यों लेते हैं? आपको भी बहुत ही सरल, बहुत ही सहज तरीके से प्रश्न के पैटर्न को समझना चाहिए। मैं कहता हूं, बार-बार आपको कहता हूं कि आप बहुत नॉलेज ले लेंगे उससे इम्पैक्ट नहीं पड़ता, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप अभ्यास बेहतर नहीं करते हैं तो फिर आपका सारा का सारा मेहनत व्यर्थ हो जाता है। अब देखिए, मैंने कहा कि आप सिर्फ ऐसे गेस करिए, क्या अंग्रेज भारत को आत्मनिर्भर बनाने का कोई भी प्रयास करेंगे? आपका जवाब क्या होना चाहिए दोस्तों, क्या होना चाहिए? बिल्कुल सही, नहीं करेंगे ना। तो जब नहीं करेंगे तो देखिए कि जहां जहां, अब देखिए इसमें मैं कुछ नहीं पढ़ूंगा, कुछ पढ़ूंगा ही नहीं, तभी आंसर सही हो जाएगा। विवेक, आंसर सही हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आप देखिए एक, क्योंकि सही पूछ रहा है, देखिए एक यहां भी है, ठीक है, और सब यूपीएससी में आए हुए प्रश्न है, सब यूपीएससी में आए हुए प्रश्न है। आप बताइए कि आपको कठिनाई हुई? कोई कठिनाई आपको लग रही है? बहुत आज देखिए जो अध्यापक हैं वो बहुत बड़ी, बहुत बड़ी पूंजी होते हैं, बहुत बड़ी पूंजी होती है राष्ट्र के। जब वो कभी बच्चों को मार्गदर्शन देने जाते हैं तो अपने अनुभवों का सहारा जब वो नहीं लेते हैं, अपने अनुभव का सहारा, मैं ज्ञान की बात नहीं कर रहा हूँ, ज्ञान का तो जो ब्रह्मांड है वो बहुत बड़ा है, उसका कोई अंत ही नहीं है, लेकिन अनुभव जो होता है व्यक्ति का वो किसी भी ज्ञान या किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने का सबसे सरल माध्यम बताता है। हम लोगों ने खुद परीक्षाएं दी हैं, उन परीक्षाओं को टैकल किया है, देखा है कि क्या पैटर्न है। एग्जाम्स के बाहर आते ही, एग्जाम हॉल के बाहर आते ही हमारे दो तीन चार प्रश्न सही हो जाते थे, यार ये गलती हो गई, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ये नहीं किया, ये सोचा, ये दबाव ले लिया, इसको पढ़ा, इसको नहीं पढ़ पाया, इस शब्द को देखा, उस शब्द को नहीं देख पाया। ये जो दबाव लेते हैं ना आप, नेचुरल रहिए, नेचुरल। एग्जाम्स के पहले ही अपने प्रिपरेशंस को इतना स्ट्रांग करके रखिए, इतना अपने अभ्यास को इतना बेहतर बना के चलिए कि आप एग्जाम्स को भी एक सामान्य दिन की तरीके से जी जीने की कोशिश करिए। बहुत बढ़िया आपका प्रदर्शन होगा मित्रों। आप देख लीजिए, मैंने पढ़ा ही नहीं, मैंने एक ऑप्शन पढ़ा और एक ऑप्शन पढ़ करके मैंने आपको बता दिया कि उत्तर क्या होगा। देख लीजिए आपके सामने। मैंने कहा, बस आपसे इतनी पूछा कि अंग्रेजों की आर्थिक नीतियां क्या भारतीय अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना चाहती थीं? साधारण सा उत्तर है नहीं। और आप देख लीजिए जहां जहां ऑप्शन था मैंने काट दिया, आपका ऑप्शन हो जाता है बी सही। आप अपने विकल्प पढ़ लीजिए, अपने विकल्प पढ़ लीजिए। तो बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है। जब हम दबाव ज़्यादा ले लेते हैं तो प्रश्न हमसे गलत हो जाते हैं, क्योंकि हम फिर सही से पढ़ नहीं पाते हैं। इसलिए मैं आपको एक, एक ऑप्शन पे लेके चल रहा हूं जिसे बोलते हैं एलिमिनेशन ऑप्शन। एलिमिनेट कर दीजिए, आप उन ऑप्शंस को हटा दीजिए जो आप ऑप्शन आपके क्वेश्चंस में दिए गए ऑप्शन से मैच नहीं करते हैं, आप उन्हें हटा दीजिए, आपका उत्तर सही हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए, आप सभी पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए व्याख्या आप देखें। इन नीतियों के कारण गांव की आत्मनिर्भरता समाप्त हो गई। ये नीतियां भारत में अंग्रेजों के आर्थिक हितों को बढ़ाने के लिए बनाई गई थीं, जिसके कारण भारतीय जनता के जीवन में मूल परिवर्तन हुए। राजस्व की वसूली, राजस्व की वसूली मुद्रा के रूप में होने लगी, इसीलिए किसान ऐसी फसलें उगाने के लिए मजबूर हुए, मजबूत, मजबूर हुए, मजबूर हुए जिन्हें बाजार में बेचा जा सके। दोस्तों, गांव में कपड़े और अन्य उत्पादित चीजें पहुंचाने लगी, पहुंचने लगी और स्थानीय दस्तकार के धंधे चौपट हो गए। अंग्रेज वही चाहते थे जिनमें उनका ज्यादा लाभ था, न कि वह भारतीयों के हितों की पूर्ति करना चाहते थे। जहां हम धान, गेहूं जैसी फसलों को अपने खेतों में बोते थे और साल भर हम अपनी आजीविका को चलाने के लिए फसल उगाते थे, वहां हम नील, कहवा, कपास और गांजे जैसी या अफीम जैसी फसलों को हम उगाने लगे और उससे पूरी भारतीय अर्थव्यवस्था नष्ट हो गई। चलिए, अब ये प्रश्न आप सभी को करना है दोस्तों। अब देखिए, स्थायी बंदोबस्त के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मुगल काल के जागीरदारों की स्थिति इन व्यवस्था में, इस व्यवस्था में जमींदार से बहुत बेहतर थी। इस व्यवस्था के कारण खेतिहर मजदूरों की संख्या बढ़ गई। <laughs> आप ये बताइए, सीधी सी बात कि कोई ऐसी अंग्रेज कोई ऐसी व्यवस्था बनाएंगे जिसमें किसी की संख्या बढ़ जाए या इतना दबाव हो जाएगा? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सही है? आप देखिए, इस व्यवस्था से सरकार की अपेक्षा जमींदारों को ज्यादा फायदा हुआ। अगर आप देखें, इसी व्यवस्था का नाम है स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था का नाम, दूसरा जो नाम है वो जमींदारी व्यवस्था भी है।
या इस्त मरारी व्यवस्था भी है दोस्तों, इस्तमरारी व्यवस्था भी है। मैं कहता हूं किसी एक ऑप्शन को पकड़िए, बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। इस व्यवस्था के जमींदारों ने, इस व्यवस्था ने जमींदारों के एक नए वर्ग को जन्म दिया जो अंग्रेजों के प्रति वफादार हो गए। देखिए इसका नाम ही जमींदारी व्यवस्था है, तो इसका मतलब है जमींदारों को तो लाभ हुआ ही होगा, जमींदारों को डेफिनेटली बेनिफिट हुआ होगा। हम एक ऑप्शन पकड़ लेते हैं, ऑप्शन तीन को पकड़ लेते हैं। ऑप्शन तीन हमारे नज़र में अगर सही लग रहा है तो बताइए कौन दो ऑप्शन कट जाएंगे, ठीक है ना। यहाँ देखिए एक ऑप्शन कट जाएगा, मतलब सी तो गलती से भी आप नहीं लगाएंगे, सी तो गलती से भी आप नहीं लगाएंगे क्योंकि सी ऑप्शन है ना इसमें नहीं है, मतलब तीन इसमें नहीं है, इसलिए आप नहीं लगाएंगे। फिर देखिए इसी प्रश्न का एक अगला चरण है कि अगर जब जमींदारों को फायदा होगा तो इस व्यवस्था ने जमींदारों को एक नए वर्ग के रूप में पैदा किया, क्योंकि जमींदारी व्यवस्था हो गई, सीधे टैक्स उनसे लिया जाता था, तो ये अंग्रेजों के प्रति वफादार हो जाएंगे या अंग्रेजों के विरोधी हो जाएंगे? क्यों, है ना, वफादार हो जाएंगे। भाई सिंपल सी बात है, जब जमींदारों को बेनिफिट होगा तो जमरेज, जमींदार अंग्रेज के साथ तो अच्छे से तरीके से सेट ही हो जाएंगे, ठीक है। अब आप देखिए ऑप्शन आपको क्या सही लग रहा है, ऑप्शन आपको चौथा भी सही लग रहा है, तो देखिए चौथा इसमें नहीं है, काट दीजिए। अब आपको क्या लग रहा है, अब हम फिफ्टी फिफ्टी में आ गए कि या तो हमारा, ठीक है, एक सही होगा, या तो बी सही होगा, या तो डी सही होगा। अब हमें पढ़ना है एक और दो को बढ़िया तरीके से। देखिए मुगल काल के जमींदारों की स्थिति इस व्यवस्था में जमींदारों से बहुत बेहतर थी। मुगल काल के जमी जागीरदार की स्थिति इस व्यवस्था में जमींदारों से बहुत बेहतर थी। जो मुगल काल के जागीरदार हुआ करते थे, क्या उनकी स्थिति यहाँ के जमींदारों से बेहतर थी? देखिए जो मुगल काल के जागीरदार हुआ करते थे उनको सैन्य व्यवस्थाएं भी रखनी पड़ती थी, उनको सुरक्षा की प्रणाली भी देखनी पड़ती थी, उनको उस पूरे एरिया के का एक कहा जाए संरक्षण भी करना पड़ता था, पूरी देखभाल भी करनी पड़ती थी। जबकि जो ज-, यहाँ के जमींदार थे, अंग्रेजों के टाइम के जमींदार थे, उनको कोई मतलब नहीं था, कोई सेना वोना नहीं रखनी होती थी, कोई सुरक्षा नहीं देना पड़ता था, सिर्फ टैक्स कलेक्ट करना होता था, टैक्स, टैक्स कलेक्ट करना पड़ता था, है ना, कलेक्ट करना पड़ता था बस। तो आप बताइए कि मुगल काल के जागीरदार अच्छे हुए या अभी के जमींदार?
बताइए। तो सीधा सा उत्तर है मेरे भाई कि मुगल काल के जागीरदारों की स्थिति इनसे अभी के जमींदारों से बहुत बेकार थी, बहुत बेकार थी। अर्थात जो जागीरदार थे वो ज़्यादा दबाव में थे, जो जागीरदार थे वो ज़्यादा दबाव में थे अपेक्षा, अपेक्षा किसके, तो जमींदारों के। तो देखिए ऑप्शन नंबर एक जो है वो गलत लिखा है, आप सीधा सीधा पकड़ सकते हैं आपका क्या उत्तर सही हो गया, ठीक है ना। सीधा सीधा गेस कर सकते हैं कि आपका कौन सा उत्तर सही हो गया। आपका उत्तर हो जाएगा बी। एलिमिनेट कर दीजिए, सब एलिमिनेट कर दीजिए। पढ़िए आप अपने आंसर पढ़ लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप सभी। भारतीय उद्योग और व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पढ़िए आप अच्छे से पढ़िए। भारतीय उद्योग और व्यापार के संदर्भ में बताइए कैसे होगा। देखिए शहरों में बसे हुए शिल्पकार उपयोगी चीजों के अलावा विकास की भी चीजें बनाते थे। सत्रहवीं आपको पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से गलत कौन सा है, गलत, ठीक है ना। सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में जहाज निर्माण के क्षेत्र में भारत का बड़ा नाम हुआ। शिल्पकारों को राजाओं और सामंतों का निरंतर संरक्षण प्राप्त था। शिल्पकार मतलब क्राफ्टमैन, जो घर में बढ़ई होते हैं, जागीरदार होते हैं, उनकी बात की जा रही है। एक और प्रश्न है, शिल्पकार, शिल्पकारी पैतृक पेशा नहीं थी। दोस्तों आप गेस करिए कि इसमें पूछा जा रहा है गलत, ध्यान रखिए रॉन्ग पूछा जा रहा है, रॉन्ग पूछा जा रहा है, इस चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसलिए मैंने कहा कि आपको गलत सही पढ़ना पड़ेगा अच्छी तरीके से। आप बताइए कि आज भी अगर हम आज वर्तमान के दौर की बात करें तो सारी चीज़ें जातिगत पेशेवर हैं कि नहीं हैं? जाति से जैसे हम कोई व्यक्ति ब्राह्मण है तो उसके यहाँ कर्मकांड या क्रियाकलाप या अध्ययन अध्यापन का काम हुआ, कोई वैश्य है तो उसके यहाँ काम, जो विभाजन था जन्म के आधार पर कार्यों का, है ना, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य, ठीक है, उनमें जो वैश्य के अंतर्गत कई जो उपविभाग आते थे, जैसे शिल्पकार उसमें भी आता था। तो ये सिंपल सी बात है कि सब पैतृक थे। आज भी आप देख लीजिए इसके घर में जो काम हो रहा है वो अपना उसी काम को मोर देन उसी काम को आगे बढ़ाने का प्रयास करता है। तो सीधी सा एक उत्तर लग रहा है आपको क्या होगा, क्योंकि देखिए शहर में जो शिल्पकार होंगे वो ऐसा नहीं होंगे कि उपयोगी चीज़ें बनाने के बाद वो विकास की चीज़ें नहीं बनाते होंगे। डेफिनेटली बात, बात है, जो आर्किटेक्टर, आर्किटेक्चर है, जो कलाकार है, जो शिल्पकार है, वो एक बेहतर काम करता होगा, जो भी उसके पास आवश्यकता होगी देगा। वहीं आप देखिए अठारहवीं शताब्दी में भारत से बहुत ज़्यादा व्यापार बढ़ने लगा तो भारत में जहाज निर्माण की क्षमता का विस्तार हो गया। शिल्पकारों को राजाओं और सामंतों का संरक्षण था तो ये प्राचीन काल से रहा है। तो आप देखिए आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि ये लाइन आपको सही नहीं लग रही, क्योंकि शिल्पकार पैतृक पेशा नहीं था। बिल्कुल था जी, बिल्कुल था, क्योंकि आज भी हम देखते हैं कि जो भी शिल्पकार हैं उनके परिवार में शिल्पकारों की संख्या बढ़ती है, कोई व्यापारी हो तो व्यापारी की संख्या बढ़ती है, तो फिर उसे हम सही मानेंगे। रीड कर लीजिए आप। देखिए गुजरात के शिल्पकार श्रेणियों में संगठित थे। वे श्रेणियां उत्पादित वस्तुओं के स्तर पर नजर रखती थी और अपने सदस्यों के कल्याण का ध्यान रखती थी। जहाज का जो निर्माण का मुख्य केंद्र था गोवा, सूरत, मछलीपट्टनम, सतगांव, ढाका और चटगांव था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। 19वीं सदी के पूर्वार्ध में अंग्रेजी शिक्षा की मांग तेजी से बढ़ी और अंग्रेजी शिक्षा पर जोर दिए जाने के कारण अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त भारतीयों में और शेष जनता में एक खाई बन गई। देखिए उन्नीस सौ अठारह सौ पैंतीस में लॉर्ड मैकाले ने एक शिक्षा नीति दी जिसमें भारतीयों को अंग्रेजी शिक्षा को देने की मांग की गई, ठीक है ना। और इसका मानना था कि काली चमड़ी में गोरा दिमाग, अर्थात भारत में क्लर्क व्यवस्था का जन्म हुआ। तो दोस्तों जो व्यवस्थित, अब इनको संरक्षण मिलेगा, व्यवस्थित होगा तो अट्रैक्शन तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, खाई तो पैदा होगी ही होगी। 19वीं सदी के पूर्वार्ध में, पूर्वार्ध यही है, यही देखिए पूर्वार्ध यही है। पूर्वार्ध में अंग्रेज शिक्षा की मांग तेजी से बढ़ी और अंग्रेज शिक्षा पर जोर दिए जाने के कारण अंग्रेज शिक्षा प्राप्त भारतीयों में और शेष भारतीय जनता में एक खाई बनी। देखिए ऑप्शन देखिए, लेकिन आपको इसमें दोस्तों देखना है कि यह व्याख्या कर रहा है कि नहीं। तो चलिए बताइए, देखिए इसमें मैंने कहा सही तो दोनों है, लेकिन व्याख्या स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है। आंसर हो जाएगा बी। ऑप्शन पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए ऑप्शन पढ़िए। दोस्तों प्रश्नों को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना पड़ेगा आप सभी को, तब जाकर के व्यवस्थित आप हो पाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, रैयतवाड़ी व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? देखिए रैयत का अर्थ होता है प्रजा, और प्रजा का मतलब था रैयत जो व्यवस्था थी टैक्स लेने की, उसका मानना था कि अब सीधे प्रजा से लिया जाएगा, डायरेक्ट टैक्स, डायरेक्ट टैक्स लिया जाएगा। अब एक बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देखिए सरकार और किसानों के बीच कोई बिचौलिया न रहा, ठीक है। गांव के समूह पुराने जमींदारों के अधीन थे रहे, जमींदारों को जमीन पर वंशगत अधिकार दिए गए या सरकार का हिस्सा सदा के लिए निश्चित कर दिया गया। अगर इसी से सिर्फ एक शब्द से पकड़ने की कोशिश करें दोस्तों, तब भी आपका उत्तर पकड़ में आ जाएगा। देखिए ब्रिटिश सरकार थी ऊपर, सबसे ऊपर ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश सरकार के नीचे नवाब, किंग, बादशाह, ठीक है, जमींदार, काश्तकार, ये सब थे। और फिर नीचे इसके किसान, शिल्पकार और मजदूर, मजदूर। दोस्तों इनका मानना था, जो रैयतवाड़ी व्यवस्था थी, जब ब्रिटिश सरकार ने रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की तो ये सबसे बड़े क्षेत्रफल पे लागू थी दोस्तों, इक्यावन प्रतिशत भूभाग पे भारत के, ठीक है। तो इसने कहा कि जब हमें, मैं, क्योंकि ये सरकार हो गए, ठीक है, और ये हो गया टैक्स पेयर, ये टैक्स पेयर हो गए, टैक्स पेयर हो गया, ठीक है। तो इस व्यवस्था का मानना ये था कि फिर हम सीधे इनसे क्यों ना टैक्स लें, ठीक है। अगर सीधे इनसे टैक्स लेते हैं तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि ये बीच से कैंसिल, ये इस टैक्स का सबसे इंपॉर्टेंट जोन था, डायरेक्ट जनता से। तो अब बताइए, लिखा है सरकार और किसानों के बीच बिचौलियों का न रहना, अर्थात बिचौलियों का अंत। आंसर हो जाएगा एक। ठीक है, अगर आप इस सिद्धांत ऐसे पढ़ लेते हैं तो आप देखिए कहीं कोई दिक्कत ही नहीं होगी। समझ में आया आप सभी को? क्लियर है? कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप सभी पूछ सकते हैं, आपको जवाब दिया जाएगा। देखिए मद्रास प्रेसिडेंसी के अंतर्गत रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की गई। ये पूरे देखिए उन्नीस प्रतिशत, उन्नीस प्रतिशत ये थी आपकी परमानेंट सेटलमेंट, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था। तीस प्रतिशत थी महालवाड़ी और इक्यावन प्रतिशत थी रैयतवाड़ी। ओवरऑल हंड्रेड परसेंट। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पंजाब और दिल्ली में रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की गई। अठारह सौ तिरपन ईस्वी में भारत में पहली बार रेलवे बंबई और थाने के बीच में बिछाया गया। भारत में अठारह सौ तिरपन ईस्वी में टेलीग्राफ की शुरुआत की गई। मैंने माना कि चलिए आपको ये ये भी नहीं पता है, ये भी नहीं पता है, लेकिन ये तो पता है अठारह सौ तिरपन। देखिए दो कहाँ कहाँ नहीं है, इसको हटाइए, इसको हटाइए, अब बचे यही दो ऑप्शन। ठीक है, अब देखिए पंजाब और दिल्ली में रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की, ठीक नहीं। वहीं आप बताइए अठारह सौ तिरपन में टेलीग्राफ कार्नवालिस उस समय था, डलहौजी, सॉरी डलहौजी। ध्यान रखिए ऑप्शन थोड़ा सा पलट गया है, तो ऊपर सी है तो सी का हट गया है। हम बी और डी की बात कर रहे हैं, बी और डी में ही आपको पकड़ना है। देखिए मैंने आपसे कहा कि ये व्यवस्था जो थी ये मद्रास के बेल्ट में ज़्यादा थी, ठीक है, और पंजाब और दिल्ली में जो थी वो महालवाड़ी व्यवस्था लागू थी। महालवाड़ी, देखिए महाल का अर्थ होता है पिंड, महालवाड़ी, जहां महाल का अर्थ होता है पिंड, पिंड का मतलब होता है गांव, और पिंड को पंजाब में कहते हैं, पंजाब में कहते हैं। तो अब देखिए महाल या पिंड का प्रयोग जो होता है पंजाब में होता है। तो ये देखिए यहाँ से कट गया। अब जब एक कट जाएगा तो ये भी काट दीजिए, ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
सही है ऑप्शन देखिए, पंजाब और दिल्ली में महालवाड़ी व्यवस्था लागू थी और अठारह सौ तिरपन में भारत की पहली रेलवे के साथ टेलीग्राफ व्यवस्था स्टार्ट हुई थी। बिल्कुल सही है। तो मैंने यही आप सभी को दोस्तों अभी तक समझाया कि बहुत ही अगर सावधानी से प्रश्न सॉल्व करते हैं तो जो चीज़ नहीं आती है उसका भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। भारतीय उद्योगों के पतन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, ब्रिटिश प्रदेशों में राज्य रजवाड़ों के धीरे धीरे खत्म हो जाने के कारण भारतीय उद्योग की बढ़िया वस्तुओं की मांग घटती गई। वहीं कंपनी का मुनाफा बढ़ाने के लिए उनके एजेंटों ने कपड़ा तथा अन्य वस्तुओं में के भारतीय उत्पादों को मजबूत किया कि वे उनसे बाजार भाव से 20 से 40% तक कम कीमत लें। अच्छा प्रश्न है, पढ़िए थोड़ा सा। चलिए पढ़िए दोस्तों, अच्छे से रीड करिए, देखिए प्रश्न को, तार्किक प्रश्न है। देखिए लिखा है कि ब्रिटिश प्रदेशों में, ब्रिटिश प्रदेशों में राजे रजवाड़ों के धीरे धीरे खत्म हो जाने के कारण, धीरे धीरे खत्म हो जाने के कारण भारतीय उद्योग की बढ़िया वस्तुओं की मांग घटती गई। भैया आप देखिए, भारतीय वस्तुओं को खरीदने वाला कौन था सबसे ज्यादा? कौन था? ब्रिटिश अधिकारी थे या राजे रजवाड़े थे? जब ब्रिटिश शासन आ जाएगा तो भारतीय वस्तुओं को खरीदेंगे कि भारत में अपनी वस्तुएं बेचेंगे? इसका मतलब ये बात तो सही है ना कि जब भारतीय राजे रजवाड़े थे तो भारतीय वस्तुओं को खरीदते थे, तो भारतीय बाजार में लघु उद्योग, कुटीर उद्योग जो थे उनको ज्यादा बेनिफिट होता था। तो एक तो सही हो गया, एक सही हो गया तो देखिए दो ऑप्शन खत्म। अब या तो ये सही होगा या तो ये सही होगा। चलिए दूसरा पढ़ लेते हैं। कंपनी का मुनाफा बढ़ने, बढ़ाने के लिए उनके एजेंटों ने कपड़ा तथा अन्य वस्तुओं के भारतीय उत्पादकों, को मजबूर किया कि वे उनसे बाजार भाव से 20 से 40% कम कीमत लें। सिंपल सी बात हो गई। हाँ, डिमांड और सप्लाई का सारा गेम है, डिमांड और सप्लाई ही इकोनॉमी है। अगर आप अपनी इकोनॉमी को मजबूत करना चाहते हैं तो आप अगर सप्लायर हैं तो डिमांड तो होनी चाहिए, और जब डिमांड कम हो जाएगी तो सप्लाई ठप हो जाएगी, सप्लाई रुक जाएगी, तो आपका कॉस्टिंग निकलेगा जीरो। फिर आपका सब सामान रोक दिया जाएगा, तो अपने सामान को बेचने के लिए आप अपने मूल्य को, रेट को कम कर देते हो, गिरा देते हो। ये लोग यही बात कह रहे थे कि रेट गिरा दो, हम खरीद लेते हैं। और जब रेट गिरा के ये लोग थोक में खरीद लेते थे, जैसे मान लीजिए कोई चीज़ सौ रुपया की है, इन लोगों ने कहा कि भैया हमको साठ रुपये में तुम दे दो। अब साठ रुपये में अगर ये आदमी बेचता है, इंडियन किसान बेचता है, तो इसको बीस रुपये का नुकसान है, ठीक है, बीस रुपये का नुकसान है इसको सीधा, क्योंकि इसकी लागत आ रही है अस्सी रुपये, ठीक है, और रेट इसने रखा था सौ रुपये, ठीक है। अब ये कह रहा था कि हम सौ रुपये में बेचेंगे तो हमारा घर चलेगा, तो अंग्रेजों ने कहा कि सौ रुपया तो छोड़ो, है ना, हम तुम्हें सिर्फ साठ रुपया देंगे, ठीक है। अगर ये साठ रुपये में बेचता है तो इसको लागत पे बीस रुपये का नुकसान हो रहा है। आप सोचो कि अंग्रेजों ने किस किस प्रोसेस में भारतीय छोटी-छोटी कंपनियों को बंद करा दिया, डिमांड बनाए रखा। डिमांड, अब देखिए दूसरी बात क्या हुई, जब इन्होंने इनसे ले लिया, ठीक है ना, भारतीय किसानों से ले लिया, तो यहाँ आकर के एक सौ पाँच रुपये में बेच रहे हैं, ठीक है। तो आप समझिए कितने का बेनिफिट कमा ले गए, उन्हीं वस्तुओं पे पैंतालीस रुपए का बेनिफिट कमा ले गए। और जो भारतीय प्रोडक्शन करने वाले लोग थे वो अपनी ही वस्तुओं में बीस प्रतिशत का नुकसान लेकर बेच रहे हैं। आप ये बताइए कि क्या कोई ऐसे घाटे में कंपनी चलाएगा? नहीं चलाएगा ना भाई। फिर इनकी कंपनियों को कौन खरीद लेगा? ब्रिटिश अधिकारी। तो आपका ऑप्शन दो भी सही हो जाता है। ये इनकी पूरी तरीके से प्लानिंग थी, अंग्रेजों की ये प्लानिंग रही है भारतीय छोटी-छोटी कंपनियों को समाप्त करने के लिए। देख लीजिए, पढ़ लीजिए। चलिए, ब्रिटिश सरकार के भारत में प्रशासनिक नियंत्रण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। 1833 के चार्टर ने भारत के ब्रिटिश प्रदेशों के सैनिक और असैनिक प्रशासन के सारे अधिकार गवर्नर जनरल और उसकी परिषद को दे दिए। 1813 ईस्वी में भारत के साथ अकेले ही व्यापार करने का कंपनी का विशेषाधिकार खत्म हो गया। देखिए 1813 जो है, 1833 मैं बहुत आपसे नहीं कहूँगा कि आपको आता है कि नहीं आता है, बहुत फेमस है कि 1813 में एकाधिकार समाप्त हो जाता है, तो आपका दो सही होता है, ठीक है। तो जहां जहां दो है उसे आप सही कर लें। अब आपको देखना है कि 1833 का चार्टर्ड एक्ट ब्रिटिश अधिकारियों को क्या सुरक्षा देता है। आप देखिए यहीं से भारत में गवर्नर जनरल, अभी में यही 1833 का एक्ट है जहां से भारत में गवर्नर जनरल का पद बनाया गया। इसके पहले भारत नहीं बल्कि बंगाल हुआ करता था, ठीक है। तो अब भारत का हो जाएगा, देखिए लिखा तो है ही, तो आपका आंसर हो जाएगा सी। देखिए पिट्स इंडिया एक्ट ने भारत के लिए दो स्वामी बना दिए, कंपनी और ब्रिटिश सरकार। पढ़िए दोस्तों, तो आप सभी को मैंने समझाया, बहुत ही शानदार दोस्तों ये सीरीज हमारी चल रही है PYQ की, यहाँ आप सभी जुड़े हैं, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर अगली वीडियो के साथ। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू वेरी मच। आप सभी बहुत बेहतर तरीके से पढ़ने की तैयारी करें दोस्तों, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और लगातार व्यस्त रहें दोस्तों। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार आप सभी को, धन्यवाद।